Hello everyone, welcome back to my channel kids learning fun. आज हम discuss करने वाले हैं class 1st of Hindi worksheet. Class 1st से related Hindi, English, math and EVS की worksheet एंड सिलेबस को चेक करने के लिए चैनल पे विजिट कीजिए और प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के आप वहां पे उनको चेक कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमने यहाँ पे लिया है, समान अर्थ वाले शब्द लिखो। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं और इनके समान अर्थ वाले शब्दों को हमें यहाँ पे लिखना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे दिया गया है सुबह। सुबह का समान अर्थ वाला शब्द यानी कि जो पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है सवेरा। नेक्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है घर, और घर का समान अर्थ वाला शब्द होगा आवास। नेक्स्ट है आसमान, और आसमान का समान अर्थ वाला शब्द होगा गगन। हवा, हवा का समान अर्थ वाला शब्द है पवन। जल, जल का समान अर्थ वाला है शब्द नीर। सूर्य, सूर्य का समान अर्थ वाला शब्द है रवि। समुद्र, सागर। आंख, नेत्र या फिर चक्षु। लास्ट शब्द है हमारा रात, और रात का समान अर्थ वाला शब्द होगा निशा। तो यहाँ पे हमने कंप्लीट किए हैं समान अर्थ वाले शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द छांटकर लिखें। तो शब्द हमें यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, इनको एक बार रीड कर लेते हैं। किसान, गायक, अतीत, अध्यापक, सत्यवादी और अमर। तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इनको हमें पढ़ना है और इनसे जो शब्द हमारा बनेगा वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो पहले नंबर पे हमें दिया गया है जो बीत चुका है, यानी कि जो बीत चुका है, पास्ट की बात हो रही है, तो उसके लिए हम शब्द यूज करेंगे अतीत। जो गीत गाता हो, जो गीत गाता हो उसके लिए हमें शब्द यूज करना है गायक। जो सत्य बोलता हो यानी कि जो सच बोलता हो उसके लिए शब्द हम करेंगे इस्तेमाल सत्यवादी। नेक्स्ट नंबर पे है जो कभी ना मरे, यानी कि जो कभी भी नहीं मरता उसको क्या कहते हैं, अमर। जो खेती करता है उसके लिए हम कहेंगे किसान। जो विद्यालय में पढ़ाता है अध्यापक।
तो यहाँ पे हमने हमारे शब्द कंप्लीट किए हैं। अनेक शब्दों के लिए हमने एक शब्द को लिखा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा संज्ञा शब्द चुनो। तो यहाँ पे हमें कुछ वाक्य दिए गए हैं और इनमें से हमें संज्ञा को चुनना है। तो पहला वाक्य है हमारा कबूतर उड़ रहा है। तो यहाँ पे हमारी संज्ञा है कबूतर। आयुष मेरा भाई है। आयुष जो है वो एक व्यक्ति का नाम है, यानी कि एक लड़के का नाम है, तो आयुष हमारी संज्ञा हो गई। और भाई। मेज पर चिड़िया बैठी है, तो यहाँ पे हमारी संज्ञा है दो, मेज और चिड़िया, क्योंकि ये चीजों में आएगा और ये आएगा पक्षी में। राधा दिल्ली में रहती है, तो यहाँ पे भी हमारी दो संज्ञा है, एक तो व्यक्ति का नाम है राधा, लड़की का नाम है, और दूसरा है जगह का नाम दिल्ली। तो ये हमने यहाँ पे संज्ञा शब्द को चुना है और उनको हमने यहाँ पे नीचे एक रेखा खींची है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे लिखे शब्दों में से सर्वनाम शब्द पर गोला लगाओ। तो सर्वनाम क्या होते हैं हमारे? सर्वनाम होते हैं बच्चों, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहा जाता है। तो जैसे यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है मुझे, हरा, आप, तो मुझे जो है वो सर्वनाम है, इस पे हम गोला लगा देंगे। इसके बाद है आप, ये भी हमारा सर्वनाम है। नेक्स्ट नंबर पे दिया गया है तुम, रात, दिन, तो तुम हमारा सर्वनाम है। उसको, तुम्हारा, राधा, यहाँ पे भी हमारे दो सर्वनाम है, उसको और तुम्हारा। घर, उसने, वह, तो यहाँ पे है उसने और वह। लास्ट में दिया गया है उन्होंने, राम, तुम्हें, तो यहाँ पे हमारा सर्वनाम है उन्होंने और तुम्हें, क्योंकि राम जो है वो हमारी संज्ञा है। यहाँ पे राधा भी संज्ञा है, घर भी संज्ञा है, तो यहाँ पे हमने हमारे सर्वनाम को गोला किया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों को एक से अनेक बनाएं। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनको हमें पढ़ना है और फिर एक शब्द से अनेक शब्द में हमें इनको कन्वर्ट करना है। तो पहले नंबर पे हमें दिया गया है गमला, गमला। तो इसको जब हम अनेक शब्दों में बनाएंगे तो बनेगा गमले। तारा, तारे। केला, केले। रात, रातें। लड़का, लड़के।
बच्चा, बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा खाली स्थान भरो। तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, यानी कि वाक्य दिए गए हैं, इनको हमें रीड करना है और जो खाली स्थान हमें दिए गए हैं इनको हमें भरना है। तो चलिए इनको पढ़ लेते हैं। अप्रैल के बाद डैश आता है। तो यहाँ पे हमारे महीनों के नाम लिखे गए हैं। तो यहाँ पे है अप्रैल के बाद मई आता है। जनवरी के बाद और मार्च से पहले डैश आता है। जनवरी के बाद और मार्च से पहले फरवरी आता है। सितंबर से पहले डैश आता है। सितंबर से पहले अगस्त आता है। अक्टूबर के बाद नवंबर आता है। तो यहाँ पे हमने हमारी कंप्लीट की है Hindi worksheet of class 1st। अगर आज की वर्कशीट आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के अगर आप ऑल पे क्लिक कर देते हैं तो आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। Thank you.